Hello, welcome to my channel. My name is Manoj Sagar, guest lecturer of government polytechnic Puranpur. जैसा कि स्टूडेंट्स हमारा चैप्टर चल रहा है मशीन, और इसमें मैंने आपको third system of pulley already पढ़ा दी है और आज हमारा टॉपिक है वेस्टर्न डिफरेंशियल पुली। जैसा कि स्टूडेंट्स मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस चैप्टर में फाइव मशीन्स आपको मेनली पढ़नी है, जिसमें से एक मशीन आपको 99% एग्जाम में मिलेगी। ये फाइव मशीन्स हैं: third system of pulley, Weston differential pulley, simple wheel and axle, differential wheel and axle, worm and wheel. ये फाइव मशीन्स में से आपको एक मशीन्स एग्जाम में मिलेगी। आज का हमारा टॉपिक है वेस्टर्न डिफरेंशियल ऑफ पुली। एक बात मैं आपको और बताना चाहूँगा स्टूडेंट्स, आज मैं वीडियो बना रहा हूँ, ये हिंदी में बना रहा हूँ और वेस्टर्न डिफरेंशियल पुली की इंग्लिश में वीडियो कल आएगी। ओके, तो आज मैं हिंदी में वीडियो बना रहा हूँ और आप ध्यान से देखिए। तो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, जैसा कि मैंने ऑलरेडी कॉपी पे नोट्स बना रखे हैं वेस्टर्न डिफरेंशियल पुली। तो देखिए, जैसे कि आप हम पहले फिगर में देखेंगे, यहाँ पे देखिए थ्री पुली हमें दिख रही हैं। एक पुली पी वन दिख रही है, एक पुली पी टू दिख रही है और एक नीचे की पुली। जो ऊपर की दो पुली दिख रही है, एक पुली बड़ी पुली है और एक छोटी पुली है। इन दोनों पुली को हम ऊपरी ब्लॉक कहते हैं और ये जो छोटी सी पुली है ये इसे निचला ब्लॉक कहा जाता है। और एक ऐसी रस्सी जो जिसका कोई सिरा नहीं होता, यानी कि एक रस्सी को हम एक सिरे पे बांध लेते हैं और एक लूप बना लेते हैं और उस रस्सी को इस प्रकार इस पुली पे एडजस्ट करते हैं। जैसे कि हम दिखाते हैं कि एक रस्सी है जो बड़ी पुली से होते हुए निचली पुली से होते हुए फिर ऊपरी ब्लॉक के अंदरूनी पुली पर चढ़ा दी जाती है और इसी पुली पे हम प्रयास पी लगाकर इस बेड को उठाते हैं। तो देखिए, मैं एक बार आपको बताता हूँ क्या होता है। इस मशीन में दो ब्लॉक होते हैं। ऊपरी ब्लॉक छत या धरन पर बाध्य रहता है। ऊपरी ब्लॉक वाले ब्लॉक पर दो पुलियां, पुली वन तथा पुली टू, एक ही एक्सल पर लगी रहती हैं, जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है। देखिए, हमने ऊपरी ब्लॉक किसी बीम या किसी से फिक्स कर देते हैं, बद्ध कर देते हैं और इसमें दो पुलियां, पुली वन पुली टू हैं, जैसे कि हमने बताया, और आपस में बद्ध होती हैं, अर्थात एक साथ घूमती हैं। इन दोनों पुलियों के व्यासों में अंतर अवश्य हो, होती है। निचले ब्लॉक में केवल एक ही पुली होती है। उठाया जाने वाला भार डब्लू निचले ब्लॉक पर ही लटकाया जाता है। जैसा कि हमने बताया कि यहाँ दो पुली होती हैं, निचला ब्लॉक, ये दोनों पुली आपस में बद्ध होती हैं। निचला ब्लॉक होता है, निचला ब्लॉक देख सकते हैं यहाँ पर ये है, इसमें भी एक पुली है और इसी पे भार डब्लू लटका हुआ है। अब देखिए कुछ इसका हम कंस्ट्रक्शन देखते हैं। इसका कंस्ट्रक्शन देखिए कैसा होता है। एक सिरा रहित रस्सा एक जंजीर या जंजीर बड़ी पुली बन पर होते हुए निचले ब्लॉक की पुली पर लपेटते हैं। जैसे कि मैंने बताया था अभी कि एक यहाँ पर एक रस्सी है और ये एंडलेस है, यानी इसका कोई सिरा नहीं है, यानी एक ही रस्सी को हमने बाँध कर एक लूप बना लिया और इसको पूरा इसी तरीके से हमने इस पे एक एडजस्टमेंट करके चढ़ा दिया जाता है सिस्टमेटिक तरीके से। अब देखिए मैं फिर से एक बार पढ़ रहा हूँ, एक सिरा रहित रस्सा या जंजीर बड़ी पुली पर होते हुए निचले ब्लॉक की पुली पर लपेटते हैं और अंत में ऊपरी ब्लॉक की छोटी पुली टू पर लपेटा जाता है। इस प्रकार बड़ी पुली पर लपेटने से पहले तथा छोटी पुली टू पर लपेटने के पश्चात रस्से का भाग ढीला होता है और रस्से पर, पर प्रयास पी बड़ी पुली से संबंधित ढीले भाग पर चित्र के अनुसार लगाया जाता है। इस प्रकार हम कम बल लगाकर अधिक भार उठा सकते हैं। देखिए इसको मैं थोड़ा एक्सप्लेन करता हूँ। एक हमने सिरा रहित रस्सा ले लिया, यानी एंडलेस रस्सी ले ली, बड़ी पुली से होते हुए निचले ब्लॉक की पुली से ले जाते हैं और फिर इसके अंदर वाली पुली से होते हुए ये रस्सा ढीला छोड़ देते हैं। और यहाँ पर हम जब फोर्स लगाते हैं तो ये रस्सी पे फोर्स लगता है, यहाँ पर टेंशन क्रिएट होती है और ये ब्लॉक ऊपर उठता है। इसी प्रकार इस रस्से को ये, ये रस्सा यहाँ से ढीला पड़ जाता है। यही इसका मैकेनिज्म होता है। अब देखिए हम इसका मैकेनिकल एडवांटेज कैसे निकालते हैं, देखेंगे। देखिए कैपिटल डी ऊपरी ब्लॉक की बड़ी पुली का व्यास है। देखिए यहाँ पर एक जो बड़ी पुली है, यहाँ से हम देख सकते हैं ये बड़ी पुली है, इसका व्यास डी होता है। स्मॉल डी ऊपरी ब्लॉक की छोटी पुली का व्यास है, जैसे कि उसी के अंदर छोटी पुली है। प्रयास भी रस्सी पर लगाया गया प्रयास है, जैसा कि हमने अभी चित्र में देखा था, तथा डब्लू निचले ब्लॉक की पुली द्वारा उठाया गया भार है। अभी देखिए ऊपरी ब्लॉक की बड़ी पुली पर के द्वारा एक चक्कर में चली गई दूरी पाई डी। जैसे कि हम जानते हैं किसी भी सर्कल का सरकमफ्रेंस यानी कि जो परिधि होती है वो पाई डी होती है, और जितनी उसकी सरकमफ्रेंस होती है एक चक्कर में कोई भी गोल चीज या कोई भी पहिया पाई डी दूरी तय करता है। तो जब बड़ी पुली पर रस्सी एक चक्कर चलेगी तो उसकी डिस्टेंस पाई डी होगी। इसी प्रकार छोटी पुली की एक चक्कर में चली गई दूरी पाई स्मॉल डी होगी। निचली पुली द्वारा चली गई दूरी, देखिए जो निचली पुली होगी उन दोनों के अंतर के बराबर दूरी तय करेगी। जैसे कि एक बार मैं आपको चित्र में देख के समझाता हूं। ये हमारी बड़ी बड़ी पुली है और ये इसकी अंदरूनी पुली है। ये जो पुली है एक चक्कर में इन दोनों के अंतर के बराबर की दूरी तय करेगी, इन दोनों के सरकमफ्रेंस के अंतर के बराबर की दूरी तय करेगी जब हम प्रयास लगा के इस रस्सी को यहाँ से खींचेंगे।
यहाँ पे देखिए साफ साफ दिखाया गया, निचली पुली के द्वारा चली गई दूरी pi D minus pi small D. अतः डब्लू भार के द्वारा ऊपर की ओर चली गई दूरी pi D minus pi small D upon two, ये डब्लू भार के द्वारा ऊपर की ओर चली गई दूरी। इसका मीनिंग ये हुआ, जैसे कि हम यहाँ से रस्सी को इसको यहाँ से खींचेंगे तो ये कुछ यहाँ से एक चक्कर चलेगा, एक चक्कर ये चलेगी और ये ऊपर उठेगी। तो इस डब्लू के द्वारा ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ हुआ विस्थापन या ऊपर की तरफ जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो इतना होगा, pi capital D minus small D upon two. अब देखिए जैसा कि हम वेगानुपात यानी कि वेलोसिटी रेशियो का फॉर्मूला जानते हैं, पी द्वारा चली गई दूरी बटे डब्लू द्वारा चली गई दूरी। तो वेलोसिटी रेशियो पी द्वारा चली गई दूरी पाई डी, यानी कि देखिए फिर से एक बार समझ लीजिए, यहाँ से जब हम फोर्स लगाएंगे तो ये ऊपर ही वाली पुली जो है, ऊपर वाली पुली एक चक्कर जो चलेगी पाई डी, यानी इसका डायमीटर और पाई, तो यहाँ से पी द्वारा चली गई दूरी पाई डी, डब्ल्यू द्वारा चली गई दूरी हमने यहाँ पर ये कैलकुलेट की है, दिख रहा है, ये आ गया। पाई कॉमन लेंगे तो पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाएगा और ये जो नीचे टू है ये ऊपर चला जाएगा, तो यहाँ से वेलोसिटी रेशियो हमें मिलते मिलेगा two D upon D minus D. Same as अगर इसको हम सेम एज अगर हम इसको रेडियस की टर्म में लिखेंगे तो हम सभी लोग जानते हैं कैपिटल डी इक्वल टू होता है स्मॉल आर इक्वल टू होता है हमारा कैपिटल डी अपॉन टू, यानी कि हम सभी लोग जानते हैं डायमीटर रेडियस का रेडियस डायमीटर की हाफ होती है, तो इसके रेडियस के टर्म में आदर्श स्थिति में। अब देखिए हम मैकेनिकल एडवांटेज का फॉर्मूला हमें निकालना है, तो जैसा कि हम जानते हैं कि आदर्श स्थिति में मैकेनिकल एफिशिएंसी जो होती है वो हंड्रेड परसेंट होती है, जिसकी वजह से मैकेनिकल एडवांटेज हमारा वेलोसिटी रेशियो के बराबर हो जाता है और हमें यहाँ पर सिमिलरली ये फॉर्मूला मिल जाता है क्योंकि मैकेनिकल एडवांटेज बराबर वेलोसिटी रेशियो। देखिए दोस्तों, स्टूडेंट्स, मैं आपसे कहना चाहूँगा आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर किया करें। मैं ऐसे ही आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियो बनाता रहूँगा और इस मशीन को बहुत ही अच्छे से पढ़ें। पांच मशीन हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इनमें से एक मशीन एग्जाम में हर बार आती है, तो 99% श्योर है एक मस, एक मशीन आपको ज़रूर मिलेगी। Thank you.